Hello friends, आज का वीडियो वेट लोस के लिए है, बहुत वेट हो, चरबी बहुत चड़ी हो, पेट थुल थुला हो, उसको कैसे चीक किया जाए, यह आजवेदिक नुस्खा बहुत कारगर है, और अजमाया हुआ है, इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है, पोस्टिक ही वियाबल क तो इसमें ये दालचिनी है, दालचिनी का पाउडर आदा चमच, आदा चमच पतीले में एक गिलास पानी डाल कर दालचिनी का पाउडर आदा चमच डाल दें, और आज को धीमे रखें, अब धेरे धेरे पानी को उबलने दें, इसको पकने दें, पकने दें और उसके बाद मिलाएं कड़ी पता ये देखो ये कड़ी पता है कम से कम 20 या 25 कड़ी पते पके पके मोटे मोटे बिल्कुल कच्छे नहीं ठीक ऐसे मोटे पते डाल दें और पकने दें अब दाल चिनी और कड़ी पता दोनों ही फेट वर्निंग का काम करते हैं उसके बाद पानी समझो अदा गिलास से थोड़ा उपर ही हो पोना गिलास रह जाए तो नीचे उतार लें छान लें और ठंडा होने दें अच्छा इस में रिक्वेस्ट है कि पलीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों को सेर भी कर दीजिए अब इसको थंडा होने दो कोसा सा रह जाए ज्यादा बिल्कुल थंडा ना है कोसा रह जाए तब एक निम्बू ने चोड़ लें एक निम्बू ने चोड़ कर खाली पेट पी लें और एक गंटा बाद नास्ता करें रात को खाना खाके एक गंटा बाद फिर बना कर पी सकते हैं यानि दो बार पेना काफी है इसको गर्बती इस्तरियों को नहीं देना दूद बिलाने वाले माताओं बेहनों को नहीं देना क्योंकि दालचीनी बहुत गर्म होती है ये उनके लिए अच्छा नहीं है हाँ साथ आठ साल का बच्चा थुलतला हो, मोटा हो, ज़्यादा वजन हो उसको दे सकते हैं लेकिन आदी मात्रा आठ साल से अठारा साल तक के बच्चों की आदी मात्रा और वड़ों के लिए पूरी मात्रा तो इसको अजमाईए और कैसा लगा अपनी राय कोमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि मुझे अगला वीडियो बनाने में और अच्छा बनास्कूं आपकी सहयोग की जरूरत है और चैनल सब्सक्राइब करके दोस्तों में भेजिए सेंड कीजिए ताकि दोस्तों को भी बोलिए कि चैनल को सब्सक्राइब करें बैल गंटी को जरूर दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो आए तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए धन्यवाद